जाहिन दिफेंस लवर्स आज की टॉप हैडलाइन्स कुछ इस प्रिकार है जानिये AMCA कैसे कॉंपेट करेगा उससे पहले विक्सित हो रही टेकनोजी से अगले मैने से रुस्तम 2 का प्रोडक्शन होगा स्टार्ट इंडिनेर फोर्स के MI-17 V5 हेलिकॉप्टर्स को एक्क्यूप्ट किया जाएगा इसरेल के स्पाइक एंड लॉस एटी जीम से पागिसान के नबाग हरकत का हुआ एक बहुत बड़ा खुलासा और भारत के All India Limited में हुए सैबर इटेक में रशिन मालवियर शामिल तवीक की Weekly Magazine में भारत के स्वधिसी प्रोग्राम AMCA और रुस्तम 2 को लेकर कुछ बेहदी बड़े और दिल्चस्प खुलासे किये गए हैं और सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस मैग्जीन में AMCA को लेकर क्या कहा गिया है तो AMCA के बारे में आप सब ये तो जानती होंगे कि ये भारत का 5th generation fighter प्रोग्राम है जिसमें तो खास variant तैयार किये जा रहे हैं पहला variant होगा Mark 1 और दूसरा होगा Mark 2 जो Mark 1 है वो एक 5th generation fighter होगा जिसकी 2030 तक Indian Air Force की सर्विस में इंडेक्ट होनी की संभावना है वहीं जो Mark 2 है तो वो एक 5.5 generation का fighter होगा जिसमें 6th generation fighter की capabilities भी include की गई होगी और अब दावीक के साथ exclusive interview के दोरान इस प्रोग्राम पर काम कर रहे ओफिशल्स की तरब से इस बात का खुलासा किया गिया है कि AMCA की जो top speed होने वाली है वो होगी करीब Mac 2.15 यानि की 2600 km पर hour और अगर ऐसा होता है तो फिर AMCA 5th generation fighters की category में सबसे fastest 5th generation वाला fighter होगा हाला कि हमने अपने AMCA वाली वीडियो में आपको पहले ही बताया था AMCA की रफ्तार Mac 2.15 तक हो सकती है लेकिन उस समय तक यह जो अनुमान था यह officially confirm नहीं हुआ था लेकिन अभी official confirm हो चुका है कि AMCA Mac 2.15 तक की रफ्तार के साथ आने वाला है और वैसा अगर आपको AMCA प्रोग्राम के वारे में in-depth details चाहिए तो लड़ी हमने इस पर वीडियो बनाई हैं आप उन वीडियो को जरूर देखिएगा हमें पूरी उमीद है कि उस वीडियो को देखने के बाद AMCA को लेकर आपकी सारे confusion दूर हो जाएगी इसके अलावा ADA officials ने ये भी confirm किया है कि AMCA MK1 70% indigenous होगा यानि कि उसमें 70% तक के स्वदेशी component इस्तमाल होगी लेकिन जो AMCA MK2 होगा उसमें यही स्वदेशी करण की मात्रा 90% तक की होगी और केवल कुछ ही major components दूसरी countries से import किये जाएंगे जैसे कि Martin Baker की ejection seat इसके अलावा ये भी बताया गया कि AMCA program के लिए LCA program के comparison में budget काफी जादा है और अब इसकी manufacturing स्टार्ट करने के लिए CCS के final approval का इंतेजार है और उन्हें ये भी उमीद है कि CCS से जो approval है ये भी बेहदी जल अब कभी भी आ सकता है और AMCA के पहले 5 prototypes को बनाने और उनकी flight testing के लिए ADA ने 10 साल का roadmap त्यार किया है और जो पहले 5 prototypes से उनकी जो cost होगी वो होगी करीब 900 करोड रुपीज इच लेकिन ये भी उमीद जताए गई है कि बाद में जाकर जब इसका production process स्टार्ट हो जाएगा ये imported fighters के comparison में कहीं गुना सस्ता होगा और अगर आप इसे compare करते हैं F-22 और F-35 जैसे 5th generation fighters है तो AMC के development cost है तो वो यूस के इन प्रोग्राम की overall development cost का केवल 9% हिस्सा है यहादा कि इसका basic aircraft यानि कि जिसमें इसकी weapons की cost, maintenance और upgrades की cost नहीं लगाए गई है तो वो करीब 50-60% जादा सस्ता होगा और जो उसके life cycle cost है वो भी करीब 70% cheaper होगी किसी imported aircraft के comparison में और AMC MK1 में engine और ejection seats को छोड़ कर जो जितने भी sensors हैं, avionics हैं, flat control systems हैं विस सारे के सारे स्वरेसी होने वाले हैं और इसी वज़े से AMC MK1 70% तक indigenous होगा Officers का ये भी कहना है कि जितनी देरी LCA program में हुई थी तो AMCA program में उतनी देरी ना हो तो इसी बात को सुनश्चित करने के लिए एक PMT बनाए गई है यानि कि Project Monitoring Team जो कि AMCA project के सभी पहलूँ को देखने वाली है और इस टीम में 25 Indian Air Force officers हैं जिने head कर रहे हैं air marshal rank की officer और इस program के देखरे के लिए PMT ADA की सभी meetings में शामिल होती है और साथे साथे इस बात को भी सुनश्चित करती है कि Indian Air Force headquarters से जो भी जरूरी approvals चाहिए वो समय पर मिल सकें और इस टीम को बनाने का खास परपस इसले भी है क्योंकि इससे पहले clearance पाने के लिए सबसे पहले रक्षा मंत्राले को लेटर लिखना पड़ता था फिर उसके बाद कई महीनों तक इंतिचार करना पड़ता था Indian Air Force से clearance आने का लेकिन आज के समय में सारे clearance दो दिनों के अंदर ही मिल जाते हैं और A.D.O. officials को कहना है कि ऐसा इसले भी है क्योंकि अपसे इन प्रोग्राम में user जो की इंडिनेर 4 से तो वो भी काफी ज़्यादा involved होके इसमें काम कर रही है Officials का ये भी कहना है कि AMC को इस तरीके से design किया जा रहा है ताकि उसकी जो shelf life है वो करीब 30 सालों तक रहे इसके लवा Officials ने ये भी confirm किया कि AMC MK2 electronic pilot जैसे feature के साथ भी आएगा जो कि एक तरह का mission pilot होगा और वाइरक्राफ्ट के flying pilot को mission में support करेगा बिल्कुल किसी actual co-pilot की तरह इसके लवा AMC MK2 में automatic take-off landing, automatic air-to-air refueling, high-level की artificial intelligence और remote piloting जैसे कई सारे futuristic features include किये जाएंगे और अकसा लोगों की शिकायत रहती है कि भारत का जो 5th generation fighter program में वो काफी पीछे है और कई लोग इस बात का सवाल भी उठाते हैं कि जब तक भारत का fighter program तयार होगा तब तक अन्य देश, 6th generation या उससे भी आगे की technology पर काम कर रहे होगे यानि कि future में जाके हमें कोई नए technology इसको include करने के लिए कोई अलग सा fighter बनाने के जर्वत नहीं पड़ेगी हम अपने इसी existing system में उसे integrate कर सकेंगे और AMCA की stealth features को लेकर ये कहा गिया है कि इसे खास और पर low observability के इसाब से design किया जा रहा है यानि कि इसे detect कर पाना असान नहीं होगा और अगर कोई AMCA को detect कर भी ले तो ऐसे में officials को कहना है कि AMCA disappear हो सकता है और बहुत तेजी से target के pass पहुंच सकता है ताकि इसको react करने के लिए बेहदी कम reaction time मिल सके अब ये disappear हो सकता है ये वाले जो feature है ये तो कहर हमें भी समझ में नहीं आया है लेकिन हागर इस वाले point को लेकर आपको कुछ कहना है तो आप उसे comment section में share कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं कि रुस्तम 2 प्रोग्राम को लेकर कौन-कौन से बड़े खुलासे किये गए हैं तो रुस्तम 2 जिसका नया नाम है Tapas BH201 Tapas BH का full form है Tactical Airborne Platform for Aerial Surveillance Beyond Horizon 201 और रुस्तम 2 इसका पहले वाला नाम था लेकिन अब भी ये रुस्तम 2 के नाम से ही जादा मशूर है तो दवीक के साथ खास बातचीत के तोरान ओफिशल्स के तरब से खुलासा किया गिया है कि जो ये रुस्तम 2 है तो इसने अपनी first external pilot assisted night landing को complete कर लिया है और ये बेहेदी जल्द इंडिनराम forces में induct होने के लिए भी तैयार है इसके लावा officials के ये भी कहना है कि मुख्य रूप से इस UVV को surveillance purpose के लिए ही बनाया गिया है लेकिन ये अपने साथ हत्यार भी carry कर सकता है और first time officially ये confirm होया कि रुस्तम 2 को weapons carry करने के लिए भी pre-design किया गया है और इसे एक armed platform यानि कि एक armed UVV में convert किया जा सकता है इसमें automatic take off और landing capabilities होने वाली है लेकिन इसे केवल small missions के लिए ही design किया गया है इसके अलवा officials ने ये भी बताया कि HL पहले 5 तपस UVVs को produce करेगी और इसका production दो-तिन महिने बाद नहीं बलकि अगले महिने याने की मई सही start होने वाला है और HL जो ये पहले 5 रुस्तम 2 को बना रही है तो ये खास करके user trials में इस्तमाल होंगे और HL दोवारे इन रुस्तम 2 के जो delivery है वो सितंबर से एपरिल महिने की बीच में की जाएगी officials का ये भी कहना है कि पहले 5 रुस्तम 2 UVVs के लिए flight control system, avionics और data link system ये सभी तयार हो चुके हैं और जैसी airframe तयार हो जाता है जो कि HL कर रही है तो फिर उसके बाद तेजी से इन systems को इसमें integrate किया जाएगा और इन UVVs के लिए जो engines से भी already order कर दिये गए हैं और पहले दो रुस्तम 2 की integration process में ADE की team HL team को train करेगी ताकि बागी के UVVs पर HL खुच सही integration कर सके यानि कि ADE केवल production stage सकी इसको monitor करेगी इसके लावा ये भी बताया गया कि total 76 रुस्तम drones इंडियनाम forces के service में इंड़क किया जाएंगे जिसमें से 60 army के लिए 12 air force के लिए और 4 navy के लिए और वैसे तो इस program को complete करने की जो date थी वो 2016 थी लेकिन फिर उसे 2023 तक extend कर दिया गया था लेकिन इसके साथ ये भारा सरकार न ये भी clear कर दिया है कि अब ये date 2023 से आगे और expand नहीं होगी यानि कि आपको ये program 2023 तक complete करना है और फिलाल के लिए तो इस drone को power देने के लिए Austria made austro engines का इस्तमाल किया जाएगा लेकिन DRU scientist क्वाइमिटेवर बेस private firm के साथ इसके लिए एक स्वधिसी इंजिन को विक्सित करने पर भी काम कर रही है और जैसे इसका स्वधिसी इंजिन विक्सित हो जाता है तो इस रुस्तम ड्रोन में स्वधिसी करन की मात्रा और भी बढ़ जाएगी और फिलाल के लिए अभी इसमें 75% तक की इंडियन मेंट कॉंपोनेंट इस्तिमाल हुए है और DRU scientist का ये भी दावा है कि एक बार इंडेक्ट होने के बार रुस्तम टू ड्रोन इंपोर्टेट ड्रोन की कमपेरिजन में 8 गुना जादा सस्ता होगा और बाकि आपको बता दे कि जिस प्राइवेट फर्म के साथ मिलकर रुस्तम टू के स्वदीसी इंजन को बनाया जा रहा है उस कमपनी क नामे जैम आटोमोटिफ्स प्राइवेट लिमिटेड एनई की तरफ से जारी लेटेस्ट रिपोर्ट के मताबिक रश्य युक्रियन वार से कुछ नई लैसेंस लेते हुए अब इंडिन एर फोर्स अपने रशिन ओरिजन के MI-17 V-5 हेलिकॉप्टर्स में इस्रेली ओरिजन की स्पाइक एंड लॉस यानि की नॉन लाइन ओफ साइट एंटि टैंक गाइड़ेड मिसाइल्स को इंटिग्रेट करने वाली है जैसे कि हम सभी ने देखा ये कि रशिय यूकरिन कॉणफलिक में जो ये एंटि टैंक मिसाइल्स हैं इन्होंने एक बहुती महत्तपुन भूमिका निभाई हैं रिपोर्ट के मुताबिक इंडिन एरफोर्स ने इन एंटि टैंक गाइड मिसाइल्स में अपनी दिल्चस भी करीब दो साल पहले तब दिखाई थी जब पूर्विल अद्दाक में भारत और चाइना के बीच विवाद बढ़ गया था और जिसके चाइनिज आर्मी ने काफ नहीं महतरपूर्ण है और इसलिए सोर्स के कहना है कि फोर्स के तरब से इस्रेयल के इन स्पाइक एन लॉस एटी जीम के कुछ लिमिटेड नंबर्स में ओर्डर्स प्लेस किये गए हैं लेकिन साथ में ये भी गहा गया है कि इंडिन एरफोर्स इन विसाइल्स के रिक्वा उदादी के भारत के हेलिना मिसाइल साथ से 10 किलोमेटर की रेंज के साथ आती है और वहीं इस्रेयल की जो ये स्पाइक एन लॉस एटी जीम है तो इसकी रेंज करीब 30 किलोमेटर तक है इसके लावा एक अपडेट ये भी सामने आया है जिसमें टाइम सव इंडेक रिपोर इसको काउंटर करने के लिए और इन स्मोक ग्रेट को विक्सित किया है डियाडियो की हमारे लेटरी ने और इंडिन आर्मी अलग-अलग इलाकों में और अलग-अलग टेंपरेचर में इन ग्रेट को आलड़ी टेस्स कर चुकी है ये रेगिस्तान के 45 डिग्री से लेकर कुछ लिमिटेशन्स हैं जैसे कि अभी तक जो स्मोक ग्रेट्स इस्तमाल होते आ रहे थे तो वह एंटी थर्मल और एंटी लेजर सिस्टम से एक क्योब दुश्मन के टैंक्स और बीमपी के खिलाफ कोई भी सुरक्षय प्रदान नहीं करते हैं लेकिन अब जो नियूली ड कोफॉमेंस से पूरी तरीकी से सैटिसफाइड है और एक बहुत बड़ी क्वेंटिडी में इनकी मैनुफेक्ट्रिंग स्टर्ट की जानी है और बाकि आगे बढ़ने से पहले आप मेंसे शायद ये कोई ऐसा होगा जो गूगल कंपनी के प्रोड़क्ट इस्तमाल ना करता ह बलके आपमें सादिक्त लोग नैविगेशन के लिए गूगल मैप्स कहीं इस्तमाल करते होंगे और ऐसे ही गूगल के कई सारे प्रोड़क्स हैं जिनको हम सभी डेली बेसिस पर कहीं ना कहीं इस्तमाल जरूर करते हैं और ये वे आप जानते होंगे कि गूगल का नाम टॉ आसानी से invest कर सकते हैं और US stocks में invest करने के लिए आपको पूरा share लेने के जरुवत भी नहीं है बलकि आप उसे fraction में यानि उनके share का छोटे से छोटा हिस्सा भी ले सकते हैं और IND money platform में account opening की कोई भी fees नहीं है, कोई भी commission नहीं है कोई भी brokerage charges नहीं है और अगर आप first time इसमें fund करते हैं तो आपको 750 रुपीज तक के US stocks और free में मिलते हैं और IND money की इस्तिमाज से केवल US stocks ही नहीं बलकि आप अपनी सारी investments को एकी जगा से track भी कर सकते हैं तो अगर आप इस platform को try करना चाहते हैं ताकि आपको Google Companies के shares free में मिल सकें पिछले 24 गंडे में जम्मो कश्मीर में दो अलग-अलग operations चलाए गए थे एक operation चलाए गया था कुलगाओं में और दूसरा चलाए गया था पुलवामा में तो जो कुलगाओं वाला operation है उसमें हमारी forces ने सुमरों के संगंधन जैश के दो सुमरों को सफलता पुर्वग होरी फाइट किया है और जो ये दो सुमर मारे गए हैं ये पाकिस्तान से थे और इनके पास से दो एकी राइफल्स साथ एकी मैगजीन, नौग गरनेट्स और ऐसी अधर arms and ammunitions recover किये गए हैं और इन दोरों सुमरों में से एक की पहचान सुल्तान पठान के तौर पर हुई है और दूसरे की जबियुल्ला के तौर पर ये दोरों ही पाकिस्तान की निवासी थे और ये categorized terrorists थे जो कि कुलगाव और सुम्पिय डिस्ट्रिक की एरियास में 2018 से active थे लेकिन हमारे forces ने अब इनको हमेशे के लिए deactivate कर दिया है इसी तरीके से पुल्वामा में जो joint operation launch किया गया है तो अभी जिससे में हमें video record कर रहे हैं तब तक आए रिपोर्ट के मुताबिक इस operation में अभी तक टोटल तीन सुमरों को सेंगर लशकर से जुड़े हुए थे और इन तीन में से एक के पहचान आरीफ हजर और रहान के तौर पर हुई है जो कि लशकर के टॉप कमांडर के deputy था और यहमारे security forces परसनल के killing में भी इन्वाल था और अभी बाकी के जो दो मारे गए हैं तो उनकी पहचान होनी अभी बाकी है इसके लवा अभी जो जम्मू के सुझवा में CISF परसनल की बस पर आतंकियों ने कायरतपूर तरिके से हमला किया था और इस हमले में CISF के Braveheart ASI SP पटेल वीरकती को प्राप्थ हुए थे तो इस मामले पर CISF के तरफ से जारी की गई रिपोर्ट के मताविक इस हमले के 36 घंटे बाद एक व्यक्ति को ग्रिफतार किया गया है और जबकि एक को डिटेन भी किया गया है क्योंकि इन दोनों ने दो आतंकियों को पना दी थी और बागे आतंकियों से याद आया पाकिस्तान के पाकिस्तान के तरफ गिर गया था और उन्हें पाकिस्तानी आर्मी ने पकड़ लिया था और उस समय जो यह तस्वीर सामने आई थी तो उस तस्वीर में विंग कमांडर अभिनिंदन वर्दमान के साथ जो ब्राउन जैकेट में व्यक्ति दिखाई दे रहा है यह वही पाक पाकिस्तान के प्राउन के दिखाई और इस बात का खुलासा दिल्ली कोट में फाइल की गई चार्जशीट में किया गया है जिसकी जनकारी दा इंडियन एक्सप्रेस न्यूस पेपर की तरफ से दी गई है और इस चार्जशीट के अनुसार इन दोनों आधंकियों को पाकि पाकिस्तारी के समय भी मौझूद था और इस सारे चीजे फिर से इस बात को क्लियर करती है कि पाकिसान की आर्मी पाकिसान की आईसाई किस तरीके से भारत में शानती फैलाने के लिए आतंकियों को ट्रेन करती है और फिर उन्हें भारत भेशती है शनिवार को एक प्रोग्राम को संबोधित करते हुए रक्षय मंत्री शरी राजना सिंग की तरब से एक बाफेर से इस बात को दोराया गया है कि अगर सीमा पार से आतंकी भारत को टार्गेट करने की कोशिस करेंगे तो उनको जवाब देने के लिए फिर भारत भी सीमा पार करने से हिच किचाएगा नहीं और इस औरान रक्षय मंत्र के ये भी कहना थे कि भारत सरकार इस देश से आतंगवाद का सफाया करने पर काम कर रही है इसके अलावा कल 25 एपरिल से नेवल कमांडर्स कॉन्फरेंस 2022 के पहले एडिशन को शुरू किया जाएगा और इस औरान इंडियन नेवी चीफ के साथ नेवी के सबी टॉप कमांडर्स पिछले छे महने की नेवी की मेजर ओपरेशन्स, लॉजिस्टिक्स, HRD और ऐसी अधर एक्टिविटीस को रिव्यू करने के साथ साथ नेवी के फ्यूचर प्लैंस को भी डिसकस करेंगे इसके अलावा इंडियन कोजगार टैंपनी सर्विस में एक नई वैसल को इंडग किया है जिसका नाम है औरजा प्रभा जो कि एक ऑक्जिलरी बार्ज है यानि कि एक ऐसी वैसल जिसे खास तौर पर डिजाइन किया जाता है कार्गो शिप फ्यूल एवेशन फ्यूल या फ्रेश वार्टर को केरी करने के लिए इसके लवा एक बड़ा अपडेट यह है कि जो अभी कुछ दिनों पहले भारत के All India Limited पर साइबर एटेक होने वाली रिपोर्ट सामने आई थी तो अब इसी मामले पर कुछ नहीं जानकारी सामने आई हैं और वो यह है कि टॉप पुलिस ऑफिशल का कहना है कि साइबर एटेक में रशिन मालवियर के इस्तमाल किया गया था जो की नाजियरिया के सर्वर में प्लान था बाकि अब समय हैं आज के इतिहास का तो आपको ब 25 वीर जवान वीरगती को प्राप्त हुए थे आज गर वो दिन है जब 1956 में नागलेंड में अपने अदमें सहासुर वीरता का परिचे देते हुए हवल्दार जोगिंदर सिंग भी वीरगती को प्राप्त हुए थे और उनकी वीरता के लिए उन्हें मरडो प्रान अशोक च चक्र से भी सम्मानित किया गया वाके आपके लिए आज का सवाल कि मेजर शैतान सिंग इंडिल आर्मी की कौन सी रेजिमेंट से थे और अब समय है आज के टॉप थ्री कमेंट्स का जो ये रहे आपकी स्क्रीन पर तो हमारे आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही और बाकी जाते जाते हमारे मरचंडाइस के नए डिजाइन्स को चेक आउट करना ना भूलें जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और बाकी इस वीडियो को लेकर कोई सुझाव या सवाल हो तो उसके लिए कमेंट सेक्शन हमेशे के तरह उपन है और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जिरूर कर लें